जय हिंद प्यारे मित्रों, RPF कांस्टेबल या एसआई के जो फॉर्म भरे थे, देखिए उन लोगों के लिए सबसे बड़ा अभी प्रॉब्लम जो चल रहा है वो है पेमेंट को लेकर। और इस पेमेंट को लेकर ना हम कल भी वीडियो बनाए थे और हम कल भी बताए थे। देखिए उसके साथ मेरा भी पेमेंट जो फंस गया हुआ है और मेरा भी पेमेंट पेंडिंग में ही है। तो कल कुछ और ऑप्शन आ रहा था और, और अभी कुछ और ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आप देखिएगा, जब आप इसमें लॉगिन कीजिएगा, जो भी अगर लॉगिन नहीं किए हैं तो अपना अकाउंट को जाकर लॉगिन कीजिए। आप लॉगिन करने के लिए जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाकर लिंक दिए दिए हैं, आप डायरेक्ट वहाँ पर आ जाएंगे और वहाँ पे जाकर अपना यूजर और पासवर्ड डालकर आप लॉगिन करके देखिए कि आपका स्टेटस क्या दिख रहा है। देखिए कल मेरा स्टेटस कुछ और दिख रहा था और अभी मेरा स्टेटस कुछ और दिख रहा है। अभी स्टेटस हम देखें तो इसमें यहाँ पे आ रहा है कि नो रिकॉर्डेड और फाउंड, ये इस प्रकार के यहाँ पे आ रहा है। और नहीं तो यहाँ पे देखिएगा कि ना तो यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस दिख रहा है और नहीं तो यहाँ एप्लीकेशन स्टेटस दिख रहा है और नहीं पे यहाँ पे मॉडिफाई का ऑप्शन दिख रहा है, कुछ दिख ही नहीं रहा है। अब ऐसे में क्या करें हम, ठीक। तो देखिए एक चीज़ हम आपको बताते हैं, दिक्कत किसको होगा, दिक्कत किन लोगों के नहीं होगा। देखिए जिन लोगों का पेमेंट कट गया है और उन लोगों का लॉगिन करने के बाद उन लोगों के यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस अगर शो हो रहा है, ठीक है ना, तो उन लोगों के घबराने की बात नहीं है, क्योंकि एप्लीकेशन स्टेटस शो नहीं हो रहा है ना, उन लोगों के लिए बहुत दिक्कत है। यानी कि पेमेंट कट गया है उन लोगों का और एप्लीकेशन स्टेटस शो नहीं हो रहा है, तो वो वो मॉडिफाई कैसे करेंगे। और एप्लीकेशन स्टेटस शो हो रहा है और यहाँ पे आप लोगों का मॉडिफाई का ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे नीचे, मेरा तो यहाँ पे कुछ नहीं दिख रहा है, इस प्रकार के है। अब मॉडिफाई का ऑप्शन दिया दिया रहेगा तो आप मॉडिफाई कर सकते हैं, दोबारा पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या है बन गया है कि यहाँ पे कोई मतलब कि ऑप्शन ही नहीं है, ना तो एप्लीकेशन स्टेटस दिखा रहा है, ना मॉडिफाई का ऑप्शन दिख रहा है। अब हम करें तो करें क्या, ठीक। तो समस्या उन बच्चों के लिए है। समस्या देखिए किन को है कि जिन लोगों के यहाँ पे नहीं शो हो रहा है ना, उन लोगों को बहुत समस्या है। पेमेंट नहीं कटा है और पेमेंट जिनका कट गया है, कट गया है तो उन लोग को शो हो रहा है तो ठीक है, कट जाने के बाद नहीं शो हो रहा है ना उन लोग, देखिए आप लोग एक घबराइए मत, उन लोग को पेमेंट कट गया आपका अकाउंट से तो आपको हम एक हेल्पलाइन का नंबर दे रहे हैं। और ये सभी स्टूडेंट जिसका पेमेंट नहीं कटा हुआ है और जिनका पेमेंट कट गया है, ये इस प्रकार के शो नहीं हो रहा है, वो सभी लोग एक चीज़ कर सकते हैं। ये जो आपका हेल्प नंबर जो दे रहे हैं, इस नंबर पर आप जाइए और इस पर मेल कीजिए, इस पर कॉल कीजिए, जैसे भी करना है इस पर आप कीजिए। आप आरपीएफ के बार बार इस पर हेल्पलाइन पर करेंगे तो हो सकता है कि आपका जो भी पेमेंट कट गया है तो उसका मॉडिफाई मॉडिफाई का ऑप्शन दे दे और आपका स्टेटस मतलब कि सक्सेस कर दे, ठीक है ना, अप्रूवल कर दे। तो आपको इस पर बार बार आप जाके करना होगा, वही एक ऑप्शन है, ठीक। तो आप इस नंबर पर हेल्पलाइन जो दिए हैं जाइए और उसके साथ आप आरपीएफ को ज़रूर मेल कीजिए, जैसे भी करना हो। हम देखिए हम आपके साथ हैं, मेरा भी इस प्रकार का दिक्कत है, तो आप कमेंट में ज़रूर कीजिएगा, हम सब मिलकर, और हो सकता है कि इसका पेमेंट का हम डेट को एक्सटेंड करवा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, अगर हम ज़्यादा मेल करेंगे तो, ज़्यादा मात्रा में कीजिएगा तभी हो पाएगा, ठीक है ना। तो एक, एक चीज़ और आप लोग सुन लीजिए कि जिन लोगों का पेमेंट ही नहीं कटा है बैंक अकाउंट से, उन लोग क्या कर सकते हैं कि अगर आपका पेमेंट जो है वो अगर डेट बढ़ाता है, क्योंकि बहुत लोगों का मतलब ये प्रॉब्लम है, आप लोग का ही नहीं है, बहुत लोग हैं इसके साथ, तो ये पेमेंट का ऑप्शन जो है ना, ये हो सकता है कि दोबारा इसका थोड़ा डेट को बढ़ा सकता है। तो प्लीज़ आप एक चीज़ कीजिएगा, जैसे ये बढ़ाएगा ना, उम्मीद है कि बढ़ाएगा ही, क्योंकि अभी 24 तक इसका मतलब कि पूरा करप्शन वगैरह होंगे, तो अगर बढ़ाता है तो आप प्लीज़ क्या कीजिएगा, मॉडिफाई का ऑप्शन आएगा तो आप रीपेमेंट करवा दीजिएगा। हो सकता है एक बार, दो बार, तीन बार अगर पेमेंट करना कर दीजिएगा, ताकि आपका बाद वाला एक वो आपको लेगा सक्सेस, बाद वाला आपका रिफंड कर देगा पैसा, ऐसा नहीं है कि नहीं रिफंड करेगा, लेकिन जरूर आपका बैंक अकाउंट से पैसा कटना चाहिए दोस्त। इसलिए आपका जो हेल्पलाइन दिए हैं इस पर आप जाइए और बहुत मतलब कि बहुत ज़्यादा मात्रा में इस पर जाके मेल कीजिए, एक ही प्रकार का सोल्यूशन है, ठीक। आप कमेंट कीजिएगा, हम आपके साथ ज़रूर हैं, और जहां आप कहिएगा वहां चलने का भी प्रयास हम क-, तैयार हैं, जैसे भी करने के लिए हैं वैसे करेंगे ज़रूर। तो आप ज़रूर, अ, थोड़ा सा देखकर और आप लोग मेल वेल कर कीजिए इस नंबर पर, ये हेल्पलाइन नंबर है, क्योंकि अगर पैसा कट जाना मेरा मत, पैसा कट जाना ये हमारा बड़ी बात नहीं है। मेन हमारा सबसे बड़ी समस्या है कि देखिए अगर हम इसमें फॉर्म अगर अप्लाई नहीं कर पाए, अगर नहीं इसमें हो तो हमारा सारा बे-, मेहनत बेकार चला जाएगा, इसलिए हम सबसे ज़्यादा दिक्कत में हैं। तो आप ज़रूर थोड़ा कोऑपरेट करें और ज़्यादा मात्रा में मेल करें, ठीक है ना। तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपका क्या पेमेंट और किस प्रकार का आपका स्टेटस शो हो रहा है, कमेंट ज़रूर करके बताइएगा।